तो आप सभी का Crack Exam Online के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पेपर कोड 122 हल करने वाले हैं, जो कि प्रयोगशाला सहायक का पेपर है। दोस्तों, अगर आप reet की तैयारी कर रहे हो, सीईटी की तैयारी कर रहे हो, एफसीआई की तैयारी कर रहे हो, ईओ एंड आरओ की भी अगर आप तैयारी कर रहे हो ना, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक एंड कमेंट कर कर हमें बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा है। जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। मैं आपको कहना चाहूँगा आज की इस वीडियो में हम 50 क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि आगामी एग्जाम में आपके बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान देने वाले हैं। और आप आज ये क्वेश्चन लगाओगे, आप देखोगे कि कितने क्वेश्चन हमारे पहले से रिपीट हो रहे हैं। कर्क रेखा राजस्थान के किस जिले से होकर गुजरती है? कर्क रेखा, दोस्तों ये पेपर थोड़ा प्रिंट जो इसका साफ नहीं है, मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ, थोड़ा आप गौर से इसको देख लेना। कर्क रेखा राजस्थान के किस जिले से होकर गुजरती है? कर्क रेखा जो है ना दोस्तों, राजस्थान के बांसवाड़ा, राजस्थान के बांसवाड़ा से होकर गुजरती है। राजस्थान के बांसवाड़ा से होकर गुजरती है। प्लस आप ध्यान रखोगे राजस्थान के बांसवाड़ा के साथ साथ कहाँ से निकलती है? डूंगरपुर से भी। डूंगरपुर भी ध्यान रखोगे, बांसवाड़ा प्लस डूंगरपुर से कर्क रेखा निकलती है। दोस्तों, राजस्थान में संयुक्त वन प्रबंधन कब प्रारंभ हुआ? संयुक्त वन प्रबंधन पूछा गया है। संयुक्त वन प्रबंधन कब प्रारंभ होता है दोस्तों? इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा 1991 के अंदर। 1991 के अंदर राजस्थान के अंदर, राजस्थान में संयुक्त वन प्रबंधन प्रारंभ होता है दोस्तों। मरुस्थल विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? मरुस्थल विकास कार्यक्रम पूछा गया है, कब प्रारंभ हुआ था? उन्नीस सौ सत्तर अठहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के अंदर मरुस्थल विकास कार्यक्रम प्रारंभ हुआ था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मृदा राजस्थान में कपास फसलों के लिए, निम्न में से आपसे पूछा गया मृदा का नाम बताना है, कपास की फसल के लिए उत्पादन हेतु सर्वाधिक उपयुक्त है दोस्तों। सर्वाधिक उपयुक्त पूछा गया है, कौन सी मृदा यहाँ पर सर्वाधिक उपयुक्त रहेगी? क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा मध्यम काली। मध्यम काली मिट्टी जो है ना, मध्यम काली मिट्टी जो है राजस्थान में कपास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है दोस्तों। दोस्तों आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और लाइक ज़रूर करें। आप कमेंट करते हो उससे हम मोटिवेट होते हैं और एक बेहतर वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं। लेवा तालाब नामक वर्षा जल संग्रहण संरचना किस जिले में स्थित है? लेवा तालाब नामक वर्षा जल संग्रहण संरचना पूछी गई आपसे, किस जिले के अंदर है दोस्तों? इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा बारां के अंदर। बारां के अंदर लेवा तालाब नामक वर्षा जल संग्रहण है दोस्तों। राजस्थान में बीड़ पूछा गया स्थानीय नाम है, बीड़ किसका स्थानीय नाम है दोस्तों? आप ध्यान देना, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना। यहाँ पर बीहड़ नहीं लिखा हुआ है, बीड़ लिखा हुआ है। बीड़ जो है चारागाह है, ए ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। बीड़ जो है चारागाह के लिए चारागाह होता है दोस्तों। बीड़ ये कहाँ पर कहा जाता है? सीकर साइड, सीकर झुंझुनू इस साइड का जो है ना बीड़ इसको बोला जाता है, शेखावटी प्रदेश में। अब आपको ध्यान रखना है बीहड़ जो है ना वो चंबल का बहाव क्षेत्र में है, वो कहाँ पर है? चंबल के बाहु क्षेत्र में है, वो भी आप ध्यान रख सकते हो दोस्तों। गांधी सागर और राणा प्रताप सागर बांध पूछा गया निम्न में से किस नदी पर अवस्थित है? गांधी सागर बांध और राणा प्रताप सागर बांध दोनों आपको बताने हैं किस नदी के ऊपर है दोस्तों। ये दोस्तों चंबल नदी पर है। कहाँ पर है? चंबल नदी पर है। इसमें तो आपको नदी का नाम पूछा गया है, इनके स्थान भी तो पूछे जा सकते हैं। राणा प्रताप सागर है, गांधी सागर है, इनके स्थान भी तो पूछे जा सकते हैं ना। हम देख लेते हैं गांधी सागर जो है वो तो मंदसौर में है दोस्तों। कहाँ पर है? मंदसौर के अंदर है। राणा प्रताप सागर जो है ना, राणा प्रताप सागर जो है ना वो कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है दोस्तों। कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है। चंबल नदी पर चार बांध है दोस्तों। चंबल नदी पर जो है, चंबल नदी पर जो है ना चार बांध है। दो तो ये हो गए गांधी सागर और राणा प्रताप सागर। दो अन्य हम देखते हैं कौन कौन से हैं। आप एक और जो अन्य है वो ध्यान रखोगे, कोटा बैराज। कोटा बैराज एक आप ध्यान रखोगे, कोटा बैराज हो गया। उसके अलावा आप ध्यान रखोगे जवाहर सागर। कौन सा? जवाहर सागर आप ध्यान रखोगे। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये दोनों है कहाँ पर, ये दोनों के दोनों जो है ना कोटा के अंदर है। कहाँ पर है? कोटा के अंदर है दोस्तों। कोटा बैराज और जवाहर सागर बांध जो है कोटा के अंदर है, आप ये भी ध्यान रखोगे दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं, जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में अवस्थित है? जाखम बहुउद्देशीय परियोजना पूछी गई है, राजस्थान के कौन से जिले में अवस्थित है जाखम बहुउद्देशीय परियोजना? ये दोस्तों आप सभी को पता होगा प्रतापगढ़। कहाँ पर है? जाखम बहुउद्देशीय परियोजना प्रतापगढ़ के अंदर है। जाखम बहुउद्देशीय परियोजना प्रतापगढ़ के अंदर है। आपको ये भी पता होगा जाखम नदी जो है, ये बांध जो है जाखम नदी पे बना हुआ है। माही नदी की सहायक नदी भी है, माही नदी की सहायक नदी भी है दोस्तों, आपको ये भी पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वन क्षेत्र उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? उड़न गिलहरी के लिए पूछा गया है, उड़न गिलहरी के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? सीता माता। सीता माता अभ्यारण्य जो है, सीता माता अभ्यारण्य जो है उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है। उड़न गिलहरी के लिए सीता माता अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, आप सभी को पता होगा। चलते हैं दोस्तों आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है आपको यहाँ पर बताना है। दुग्ध उत्पादन, दुग्ध उत्पादन के लिए, दुग्ध उत्पादन के लिए ऑपरेशन फ्लड पर संबंधित है। ऑपरेशन फ्लड जो है किससे संबंधित हो गया? दुग्ध उत्पादन से संबंधित हो गया। रोजा भाकर शिखर राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? रोजा भाकर शिखर पूछा गया है और निम्नलिखित में से किस जिले के अंदर स्थित है दोस्तों? क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा जालोर। जालोर के अंदर, जालोर के अंदर रोजा भाकर शिखर स्थित है दोस्तों। प्लस आपको एक चीज़ और पता यहाँ पर होनी चाहिए, जो रोजा भाकर है ना वो पश्चिमी राजस्थान की, पश्चिमी राजस्थान की सर्वोच्च चोटी है। रोजा भाकर है पश्चिमी राजस्थान की सर्वोच्च चोटी है दोस्तों, सर्वोच्च चोटी है, ये भी आप ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। रोजा भाकर जो है जालोर के अंदर है, पश्चिमी राजस्थान की सर्वोच्च चोटी है।
निम्न में से कौन सी बहुदेशीय परियोजना राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश का संयुक्त उपक्रम है? बहुदेशीय परियोजना दे रखी है, राजस्थान और गुजरात मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। गुजरात का भी हिस्सा है उसमें, कुछ हिस्सा एमपी मतलब मध्य प्रदेश का भी शामिल है। क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा नर्मदा नदी परियोजना। नर्मदा नदी परियोजना जो है राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। नर्मदा नदी परियोजना राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस जिले में सेम की समस्या है? किस जिले के अंदर आपको सेम की समस्या देखने को मिलती है? सेम की समस्या जो है दोस्तों हनुमानगढ़ के अंदर है। हनुमानगढ़ के अंदर सेम की समस्या है दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं, गुजरात के गिर प्रकार की गाय नस्ल को राजस्थान में कहा जाता है। गिर प्रकार की गाय के नस्ल को राजस्थान में क्या कहा जाता है दोस्तों? रेंडा कहा जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। गुजरात की गिर प्रकार की जो गाय की नस्ल है उसको राजस्थान के अंदर रेंडा कहा जाता है। अगर आपने अभी तक हमारा शॉर्ट नोट्स वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप वो जाकर देखिए। और दोस्तों जो भी सिमिलर फैक्ट वाले वीडियो है ना, सिमिलर है, कन्फ्यूजिंग फैक्ट है, उस पर भी हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है कन्फ्यूजिंग फैक्ट पे भी, तो वो भी आप जाकर देख सकते हो दोस्तों। लिंक आपको उनका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। राजस्थान के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय कंटीले वन पाए जाते हैं? आपको यहाँ पर बताना है राजस्थान के अंदर निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अंदर उष्णकटिबंधीय कौन से कंटीले वन मिलते हैं? ये हमको मिलते हैं चूरू के अंदर। कहाँ पर मिलते हैं? चूरू के अंदर मिलते हैं। दोस्तों आज का जो पेपर है उसका प्रिंट थोड़ा अच्छा नहीं है, फिर भी हमको क्वेश्चन कवर करने हैं। पचास क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम में हमारे बहुत महत्वपूर्ण योगदान देने वाले हैं। तो उष्णकटिबंधीय कंटीले वन जो है चूरू के अंदर है दोस्तों। कहाँ पर है? चूरू के अंदर है। राजस्थान की निम्नलिखित राजस्थान की निम्नलिखित झीलों में से कौन सी झील जो है राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आती है? एन एल सी पी के अंदर नहीं आती है। झीलें दे रखी गई है और एन एल सी पी के अंदर कौन सी नहीं आती है? मानसागर है, अन्ना सागर है, पुष्कर है। क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा बजाज सागर जो है ना एन एल सी पी के अंदर नहीं आती है, राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आती है। दोस्तों ये मानसागर कहाँ है? मानसागर तो आप ध्यान रखोगे जयपुर के अंदर है। कहाँ पर है? मानसागर जयपुर में है। पुष्कर और अन्ना सागर जो है ना ये कहाँ पर है? ये दोस्तों अजमेर में है। कहाँ पर है? अजमेर के अंदर पुष्कर और अन्ना सागर अजमेर के अंदर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित बेसिन्स में कौन सा उत्खात भूमि स्थलाकृति के लिए प्रसिद्ध है? उत बेसिन्स दे रखे हैं, उत्खात भूमि स्थलाकृति पूछा गया है दोस्तों, आप सभी को पता होगा। चंबल नदी में तो बीड़ है, उत्खात भूमि वही तो है, ऊपर नीचे की भूमि। उत्खात भूमि का मतलब है उबड़ खाबड़ भूमि। इसके लिए राइट आंसर रहेगा चंबल। चंबल बेसिन जो है ना उत्खात भूमि स्थलाकृति के लिए प्रसिद्ध है। चंबल बेसिन उत्खात भूमि के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। थार पार्कर डैश की एक नस्ल है थार पार, थार पारकर किसकी एक नस्ल आपको बताना है दोस्तों। इसके लिए राइट आंसर रहेगा गाय। थार पारकर जो है ना वो एक गाय की नस्ल है, थार पारकर गाय की नस्ल है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। नक्की झील अवस्थित है। नक्की झील कहाँ पर है दोस्तों? माउंट आबू के अंदर। माउंट आबू के अंदर नक्की झील है। माउंट आबू के अंदर नक्की झील है दोस्तों। आप सभी को ये भी पता होना चाहिए, सबसे ऊंचाई पर स्थित राजस्थान में सबसे ऊंचाई पर स्थित झील यही है। सबसे ऊंचाई राजस्थान में, अगर ऊंचाई के हिसाब से आपसे पूछा जाए ना, राजस्थान में नक्की झील जो है सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है माउंट आबू के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। आपको यहाँ पर सिंचाई परियोजनाएं दे रखी हैं, लाभान्वित जिले आपको यहाँ पर बताना है। सिंचाई परियोजनाएं दे रखी है और एक सुमेलित नहीं है वो यहाँ पर हमको देखना है। जवाई परियोजना पाली के अंदर है दोस्तों, ये सही है। कल भी हमने इस पेपर जो प्रीवियस पेपर किया है उसमें ये क्वेश्चन किया था जवाई वाला। सिद्धमुख चूरू के अंदर है। सिद्धमुख कहाँ है? इंग्लिश वाला आप देख सकते हो, सिद्धमुख चूरू के अंदर है। बिलास परियोजना बारह के अंदर है, ये भी ठीक है। बिलास परियोजना कहाँ है? बारह के अंदर है दोस्तों। यहाँ पर देखिए बांकली बीकानेर दे रखा है। क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर रहेगा बांकली बीकानेर रहेगा। बांकली बीकानेर क्वेश्चन के लिए राइट आंसर यहाँ पर रहने वाला है। बांकली बीकानेर के अंदर नहीं है तो दोस्तों कहाँ पर है? आप सभी को पता होगा। एक चीज़ ध्यान रखें आप, सूकड़ी नदी पर है। कहाँ पर है? सूकड़ी नदी के ऊपर है। और है कहाँ पर दोस्तों? पाली के अंदर ही है। सूकड़ी नदी पर पाली के अंदर बांकली बांध परियोजना आप कह सकते हो वहां पर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना किसके द्वारा प्रायोजित है दोस्तों? राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना पूछा गया है, किसके द्वारा प्रायोजित है ये? क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा Japanese Japanese International Cooperation Agency. D option बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर रहने वाला है दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राजस्थान राज्य वन प्रशासनिक प्रतिवेदन 2021-22 के अनुसार वह जिला जहां प्रतिशत वन सर्व क्षेत्र जो है सर्वाधिक है। क्वेश्चन पूछा गया 2021-22 के अनुसार जहां प्रतिशत वन पूछा गया दोस्तों, ये भी ध्यान देने वाला है, क्षेत्रफल के अनुसार से नहीं, प्रतिशत के हिसाब से पूछा गया है। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा, उदयपुर। प्रतिशत वन जो सर्वाधिक है ना वो उदयपुर के अंदर है। प्रतिशत वन जो सर्वाधिक है वो उदयपुर के अंदर है दोस्तों। राजमहल टोंक खान संबंधित है। राजमहल टोंक खान आपसे पूछा गया है किससे संबंधित है दोस्तों? तामड़ा से। राजमहल टोंक की जो खान है वो तामड़ा से संबंधित है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारतमाला परियोजना का संबंध किस क्षेत्र से है? भारतमाला परियोजना का संबंध परिवहन से है। भारतमाला परियोजना का संबंध परिवहन से है दोस्तों।
निम्न में से दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको कहना चाहूँगा। दस कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, आपको वो सभी पता होना चाहिए। इस टॉपिक को आप पढ़िए, दस कृषि जलवायु प्रदेश है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। राजस्थान के कृषि, किस कृषि जलवायु क्षेत्र में किन्नू की पैदावार की जाती है? किन्नू की पैदावार आपसे पूछा गया है किस क्षेत्र के अंदर दोस्तों की जाती है। किन्नू का अगर आपको पता हो, एक तो आपको पता चलेगा कि गंगानगर है, गंगानगर और हनुमानगढ़ क्षेत्र के अंदर होता है। हनुमानगढ़ क्षेत्र के अंदर किन्नू सर्वाधिक होता है, आप सभी को ये पता होगा। इस क्षेत्र के हिसाब से अगर देखा जाए तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा फर्स्ट बी। फर्स्ट बी के अंदर किन्नू की जो पैदावार है सर्वाधिक होती है, यानी फर्स्ट बी के अंदर गंगानगर और हनुमानगढ़ आता है। और फर्स्ट बी को हम किस नाम से जानते हैं? फर्स्ट बी को हम सिंचित, सिंचित उत्तर पश्चिमी, सिंचित उत्तर पश्चिमी मैदान के नाम से जानते हैं। सिंचित उत्तर पश्चिमी मैदान के नाम से हम दोस्तों जानते हैं फर्स्ट बी के। अब हम सेकंड बी के बारे में जानते हैं। सेकंड बी के बारे में जाने दोस्तों, ये लूनी का जो है ना, लूनी का संक-, संक्रांति, सॉरी दोस्तों, लूनी बेसिन का मैदान जो आ जाएगा, लूनी बेसिन का मैदान जो है ना वो इसके अंदर आ जाएगा। लूनी बेसिन का मैदान इसके अंदर आ जाएगा, फर्स्ट बी के अंदर आ जाएगा दोस्तों। और दोस्तों आपका आज का क्वेश्चन एक आपको ये बताना है कि कृषि जलवायु क्षेत्र के अंदर, कृषि जलवायु जो क्षेत्र है उसमें सबसे बड़ा कृषि जलवायु प्रदेश क्षेत्र जो कौन सा है, कृषि जलवायु जो क्षेत्र है उनमें सबसे बड़ा क्षेत्र आपको यहाँ पर बताना है कि दोस्तों कौन सा सबसे बड़ा है। थर्ड बी, थर्ड बी के बारे में देखते हैं दोस्तों, ये क्या है, बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान है। बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान, बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान है दोस्तों। थर्ड बी को किस नाम से जानते हैं? बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान के नाम से हम जानते हैं। और लास्ट फोर्थ बी के बारे में जानते हैं दोस्तों। फोर्थ बी जो है ना, एक तो इसके बारे में हमको ये ध्यान रखना है कि सबसे छोटा है। बड़ा मैंने आपको पूछ लिया है, आपको कमेंट बॉक्स में टाइप कर कर बताना है कि सबसे बड़ा कौन से वाला है। फोर्थ बी जो है सबसे छोटा है दोस्तों, और आर्द्र दक्षिणी मैदान इसको हम कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? आर्द्र दक्षिणी मैदान, आर्द्र दक्षिणी मैदान इसको हम कहते हैं दोस्तों। आर्द्र दक्षिणी मैदान सबसे छोटा है, फोर्थ बी के नाम से जानते हैं। आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि कृषि जलवायु प्रदेश में सबसे बड़ा कौन से वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। गोविंद गुरु ने भीलों को संगठित करने के लिए कौन सा संगठन स्थापित किया था? गोविंद गुरु जी के द्वारा भीलों को संगठित करने के लिए कौन सा संगठन स्थापित किया गया था? आप सभी को पता होगा, संप सभा। संप सभा की स्थापना, संप सभा की स्थापना गोविंद गुरु जी करते हैं। संप सभा की स्थापना कौन करते हैं? गोविंद गुरु जी करते हैं दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
विजय सिंह पथिक का मूल नाम आपसे पूछा गया है। विजय सिंह पथिक का मूल नाम आप सभी को पता होगा, भूप सिंह। विजय सिंह पथिक का जो मूल नाम है दोस्तों, विजय सिंह पथिक का मूल नाम भूप सिंह है दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 1948 में किन चार देशी रियासतों को मिलाकर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया था? 1948 के अंदर पूछा गया है। एक चीज़ तो याद ध्यान रखनी, 1948 का पूछा गया है। और मत्स्य संघ, मत्स्य संघ का निर्माण किया गया था। मत्स्य संघ का जैसे ही नाम आए ना, सबसे पहला चरण है ये, तो एक चीज़ ध्यान रखना है, ए बी सी डी, आप ये ध्यान रखो, ए बी सी डी आपको ध्यान रखना है। फर्स्ट वाला मत्स्य संघ का पूछा है तो ए बी सी डी आ जाना चाहिए। अब ए, ए से अलवर, बी से भरतपुर, सी से करौली, डी से धौलपुर, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर राइट रहेगा। A B C D, Alwar, Bharatpur, Dholpur और करौली, ये आप ध्यान रखोगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रतन देवी संबंधित थी। रतन देवी जो संबंधित थी ना दोस्तों, वो जयपुर राज्य से, जयपुर राज्य से संबंधित थी। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रतन देवी जयपुर राज्य से संबंधित थी दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। करौली का केला देवी मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है। करौली का केला देवी मंदिर पूछा गया है हमसे, किस नदी के किनारे है दोस्तों? काली सील नदी के किनारे। ध्यान रखेंगे, काली सील नदी के किनारे करौली का केला देवी मंदिर है। काली सील, काली सिंध मत कर देना, काली सील करना, क्या करना है? काली सील करना है, सिंध मत कर देना, मैं आपको अभी कह रहा हूँ। केला देवी मंदिर काली सील नदी के किनारे स्थित है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से कौन सा दुर्ग कुंभा के द्वारा निर्मित नहीं है? जैसा कि आप इंग्लिश में भी देख सकते हो, कुंभा के द्वारा निर्मित नहीं है, कुंभा ने जिसका निर्माण नहीं करवाया है। कुंभलगढ़ का कुंभा निर्माण करवाता है, बसंती दुर्ग का करवाता है, मयान दुर्ग का करवाता है, गागरोन दुर्ग का निर्माण कुंभा नहीं करवाता है। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा, कुंभा द्वारा गागरोन दुर्ग का निर्माण नहीं करवाया गया। मयान दुर्ग का निर्माण तो मेरों पर नियंत्रण करने के लिए बनाता है, आप सभी को पता भी होगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राजस्थान के कौन से प्रसिद्ध संत बीकानेर के कतरिया सर से संबंधित हैं? संत का नाम बताना है, बीकानेर के अंदर कतरिया सर के से संबंधित है दोस्तों। जसनाथ जी, जसनाथ जी जो है ना कतरिया सर से संबंधित है, बीकानेर के कतरिया सर से जसनाथ जी संबंधित है दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कोटा के किस शासक के काल में शिकार के दृश्य कोटा चित्रकला शैली की विशेषता बन गई थी? आपको यहाँ पर बताना है, शासक का नाम बताना है और वहाँ पर शिकार के दृश्य कोटा चित्रकला शैली की विशेषता बन गए थे दोस्तों। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा राजा उमेद सिंह। राजा उमेद सिंह के टाइम में, राजा उमेद सिंह के टाइम में कोटा के अंदर शिकार के दृश्य कोटा चित्रकला शैली की विशेषता बन गए थे दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पर्वतसर का मेला किस लोक देवता की स्मृति में आयोजित किया जाता है? पर्वतसर का मेला पूछा गया है, कल भी हमने डिस्कस किया था। पर्वतसर का मेला किस लोक देवता की स्मृति में आयोजित किया जाता है? तेजाजी, तेजाजी की स्मृति में, तेजाजी की स्मृति में पर्वतसर का मेला आयोजित किया जाता है दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, निम्न में से कौन सा राजप्रसाद चित्र पैलेस के नाम से जाना जाता है? राजप्रसाद पूछा गया, चित्र पैलेस के नाम से कौन सा जाना जाता है दोस्तों? उमेद भवन पैलेस, उमेद भवन पैलेस जो है ना, उमेद भवन पैलेस, उमेद भवन पैलेस चित्र पैलेस के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? चित्र पैलेस के नाम से उमेद भवन पैलेस जाना जाता है दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? चांद बावड़ी पूछा गया है, कहाँ पर है दोस्तों? आभानेरी। आभानेरी के अंदर, आभानेरी के अंदर चांद बावड़ी स्थित है। स्वतंत्रता सेनानी सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? किसका पूछा गया है? सागरमल गोपा। सागरमल गोपा किस कहाँ के निवासी? जैसलमेर के निवासी। सागरमल गोपा जो हैं दोस्तों आप सभी को पता होगा, सागरमल गोपा जैसलमेर के निवासी थे। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रथम संघर्ष कहाँ हुआ? दोस्तों मैंने आपको इतनी बार बोल दिया है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से क्वेश्चन डेफिनेट पूछा जाएगा। प्रजामंडल आंदोलन से एक क्वेश्चन आपको डेफिनेट देखने को मिलेगा। आप इन टॉपिक को ज़रूर कवर कर लें, बहुत ही अच्छे टॉपिक है, कम समय में आपके टॉपिक कवर हो जाएंगे और क्वेश्चन आपके यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा आने के चांस है दोस्तों। एक एक क्वेश्चन प्रत्येक टॉपिक से आप यहाँ मान के चलो, हमने इतने पेपर अभी कवर किए हैं और आप जैसा देख सकते हो कि प्रत्येक एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछा ही पूछा गया है। दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रथम संघर्ष पूछा गया है, तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? नसीराबाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नसीराबाद इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। विद्रोह का प्रथम संघर्ष नसीराबाद से शुरू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चंदेल शासक कौन था? दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। मैं आपको कहना चाहूँगा, हमने शॉर्ट नोट्स वाला वीडियो डाल रखा है, एक तो चौहानों पर भी शॉर्ट नोट्स वाला वीडियो डाल रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां जाकर आप देख सकते हो। प्लस दोस्तों हमने जितने भी पृथ्वीराज हुए हैं उनका जो कंफ्यूजिंग फैक्ट था ना, कंफ्यूजिंग फैक्ट था, जितने भी पृथ्वीराज हुए हैं उनके लिए एक सेपरेट वीडियो डाला था, उसमें भी मैंने आपको पृथ्वीराज से संबंधित जितने भी पृथ्वीराज थे उनसे संबंधित जितने क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट एग्जाम में जो संबंधित इंपॉर्टेंट है ना, वो हमने करवा रखे हैं। आप जाके वो देखिए और आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन कवर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। एक बार वो आप जाकर जरूर देखें दोस्तों। समकालीन चंदेल शासक पूछा गया है, परमार्दी देव चंदेल। परमार्दी देव चंदेल जो है पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अजमेर नगर की स्थापना के पहले अजमेर के चौहानों की राजधानी कौन सी थी? अजमेर नगर की स्थापना हुई उससे पहले आपको बताना है अजमेर के चौहानों की राजधानी क्या हुआ करती थी। दोस्तों आप सभी को पता होगा सांभर। सांभर स्पादलक्स हम जिसे कहते हैं, अजमेर के चौहानों की राजधानी हुआ करती थी अजमेर नगर से पहले। अजमेर से पहले अजमेर के चौहानों की राजधानी सांभर हुआ करती थी दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 11 जून 1681 में औरंगजेब के बागी पुत्र अकबर को दुर्गा दास किस मराठा सरदार के दरबार में कोकण साथ ले गए थे? अकबर औरंगजेब का बेटा था, दुर्गादास मराठा दुर्गादास किस मराठा सरदार के पास उनको लेकर चले जाते हैं जब 11 जून सोलह सौ इक्यासी को वो बागी हो जाता है? संभाजी के पास। कहाँ ले जाते हैं? संभाजी के पास ले जाते हैं दोस्तों, संभाजी के पास ले जाते हैं दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर स्थित नहीं है, वो आपको यहाँ पर बताना है। चामुंडा मंदिर दोस्तों, चामुंडा मंदिर जो है ना वो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है, तो ये कहाँ पर है? जोधपुर के अंदर है। ध्यान रखोगे आप, जोधपुर के अंदर चामुंडा माता मंदिर है दोस्तों, जोधपुर के अंदर हो जाएगा। अब आपको ध्यान देना है, सातवीस देवरी मंदिर है, समिधेश्वर मंदिर है, तुलजा भवानी का मंदिर है। सतवीस देवरी, समिधेश्वर मंदिर, तुलाजी भवानी का मंदिर, ये जो है ना चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर है। चामुंडा देवी का जो मंदिर है वो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए जोधपुर के अंदर है। कहाँ पर है? जोधपुर के अंदर है, ये भी आप ध्यान रखना। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बीकानेर चित्रशैली में किस बीकानेर शासक के समय उस्ता परिवार ने हिंदू कथाओं को आधार बनाकर चित्र बनाए थे? ये रहे दोस्तों आपके ऑप्शंस। इसके लिए राइट आंसर दोस्तों अनूप सिंह रहेगा। अनूप सिंह के काल को बीकानेर चित्रकला शैली का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? स्वर्ण काल कहा जाता है। आप ध्यान रखेंगे, अनूप सिंह के काल को बीकानेर चित्रकला शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है और उस समय उस्ता परिवार में हिंदू कथाओं का आधार बनाकर चित्र बनाए गए थे, ये भी आप ध्यान रखोगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वंश भास्कर का लेखक है? वंश भास्कर के लेखक आपको यहाँ पर बताने हैं। वंश भास्कर के लेखक कौन है दोस्तों? सूर्यमल मिशन। सूर्यमल मिशन जो है, सूर्यमल मिशन जो है वंश भास्कर के लेखक हैं। सूर्यमल मिशन जो है वंश भास्कर के लेखक हैं दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मारवाड़ी बोली की साहित्यिक रूप को क्या कहा जाता है? मारवाड़ी बोली के साहित्यिक रूप को आपको यहाँ पर साहित्यिक रूप लिखा हुआ है और बताना है क्या कहा जाता है दोस्तों। इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर रहेगा डिंगल। क्या कहा जाता है? डिंगल कहा जाता है। सॉरी दोस्तों, साहित्यिक रूप को डिंगल कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस हिंदू माह में गणगौर त्यौहार मनाया जाता है? गणगौर का त्यौहार किस माह के अंदर मनाया जाता है? हिंदू कैलेंडर के हिसाब से आपको यहाँ पर बताना है दोस्तों। इसके लिए राइट आंसर रहेगा चैत। चैत्र के अंदर, चैत्र के अंदर गणगौर त्यौहार मनाया जाता है। चैत्र के अंदर गणगौर त्यौहार मनाया जाता है। तृतीया को ये त्यौहार मनाया जाता है दोस्तों, तृतीया को ये त्यौहार मनाया जाता है। आप सभी को पता होगा फाल्गुन में, फाल्गुन के अंदर हम होली बनाते हैं। फाल्गुन के अंदर हम होली बनाते हैं। फाल्गुन में भी कब होली बनाते हैं? तो पूर्णिमा आप ध्यान रखोगे, फाल्गुन में हम पूर्णिमा को बनाते हैं। और जो चैत्र में हम गणगौर बना रहे हैं ना, वो शुक्ल पक्ष में बना रहे हैं, वो भी आपको ध्यान रखना है। शुक्ल पक्ष में हम गणगौर बना रहे हैं दोस्तों। और दोस्तों आप सभी को पता होगा श्रावण के अंदर छोटी तीज आती है, श्रावण के अंदर छोटी तीज आती है, आप सभी को ये भी पता होगा। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
राज प्रशस्ति की रचनाकार कौन था? राज प्रशस्ति का रचनाकार कौन था दोस्तों पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने आपको शॉर्ट नोट्स वाले वीडियो में भी बता रखा है, एग्जाम में पूछा जाता है। राज प्रशस्ति का रचनाकार पूछा गया रणछोर भट्ट तेलंग। रणछोर भट्ट लिखा हुआ है, तेलंग भी कई बार लिखा जा सकता है। तो रणछोर भट्ट तेलंग जो है राज प्रशस्ति के लेखक है। रणछोर भट्ट तेलंग राज प्रशस्ति के लेखक हैं। राज प्रशस्ति बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। भारत का आप इसको बोल दो या विश्व का सबसे बड़ा संस्कृत का, भारत बोल दो, विश्व का बोल दो, राजस्थान का बोल दो, संस्कृत का आप ध्यान रखोगे, संस्कृत का सबसे बड़ा, संस्कृत का सबसे बड़ा शिलालेख है दोस्तों। आप सभी को पता होगा 25 शिलालेखों पर ये उत्कीर्ण है दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मारवाड़ परगना री विगत का लेखक कौन है? मारवाड़ परगना री विगत के लेखक पूछे गए हैं दोस्तों। इसके लिए राइट आंसर रहेगा मुनोत नैन्सी। मुनोत नैन्सी मारवाड़ परगना री विगत के लेखक हैं। आप सभी को ये भी पता होगा मारवाड़ परगना री विगत को, मारवाड़ परगना री विगत को क्या कहा जाता है? मारवाड़ का गजट कहा जाता है। मारवाड़ का गजट कहा जाता है, मारवाड़ का गजट भी कहा जाता है। आप सभी को ये भी पता होगा दोस्तों। इनका एक ख्याल ग्रंथ, ग्रंथ और भी है मुनोत नैन्सी का, कौन सा? नैणसीरी ख्यात। नैणसीरी ख्यात भी है, वो आप सभी को पता होगा। और ये नैणसीरी ख्यात है ना, ये क्या है? राजस्थान का, राजस्थान का पहला ख्याल ग्रंथ है। पहला ख्याल ग्रंथ कौन सा है आपसे अगर पूछा जाए तो आप क्या टिक करोगे? नैणसीरी ख्यात करोगे। मारवाड़ परगना री विगत के लेखक मुनोत नैन्सी हो जाएगा। दोस्तों इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको और ध्यान रखना है। एक तो इसे मारवाड़ का गजट कहा ही जाता है, जनगणना का उल्लेख भी मिलता है। क्या मिलता है हमको? जनगणना का उल्लेख मिलता है इसके अंदर, मारवाड़ परगना री विगत के अंदर। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्राचीन काल में निम्नलिखित में से किस स्थान को ताम्रवती नगरी के नाम से भी जाना जाता था? प्राचीन काल में निम्नलिखित में से स्थान दे रखे हैं ताम्रवती के नगरी के नाम से कौन सा स्थान दोस्तों जाना जाता था? आहड़। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर रहेगा दोस्तों। आहड़ को हम, आहड़ को हम ताम्रवती नगरी के नाम से भी जानते हैं। अगर आपसे पूछा जाए जननी पूछा जाए, ताम्रवती की नगरी, जैसे ताम्रवती नगरी पूछा गया, ताम्रवती नगरी की जननी पूछा जाए तो गणेश्वर होगा, जननी पूछा जाए तो गणेश्वर है, और नगरी पूछा जाए तो आहड़ हो जाएगा दोस्तों। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और हमारा अंतिम आज का क्वेश्चन है। मैं आपको कहना चाहूँगा वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर, जो भी आपके पास सोर्स हैं शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। आप जो कमेंट करते हो उससे हम मोटिवेट होते हैं और एक बेहतर वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं साथियों। तो आप शेयर भी कीजिए, कमेंट भी करके बताएं, और जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि उनको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।
दोस्तों आप अन्य कोई सुझाव हैं तो भी आप हमें दे सकते हो ताकि हम इन फ्यूचर उसको सुधार कर कर आपके लिए एक बेहतर वीडियो लेकर आ सकें। हम हमारा अंतिम क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में ओजियाना स्थल स्थित है? ओजियाना स्थल पूछा गया है। ओजियाना स्थल कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ओजियाना जो है ना भीलवाड़ा के अंदर स्थित है। ओजियाना स्थल जो है भीलवाड़ा के अंदर स्थित है। ओजियाना स्थल कहाँ पर है दोस्तों? भीलवाड़ा के अंदर स्थित है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।